लाख लगभग एक लाख लोगों को रोजगार दिया, niyukti patra दिया।
पहले फेज़ में एक लाख बीस हज़ार, इस बार जो है सेकंड फेज़ में मात्र सत्तर दिनों के अंदर छियानवे हज़ार सेकंड फेज़ में, यानी दोनों फेज़ों को मिला लें तो सत्तर दिनों के अंदर हम लोगों ने लगभग दो लाख से भी ज़्यादा शिक्षकों की नौकरी दिया है, सरकारी नौकरी दिया है। और एक ऐतिहासिक काम है। मेरे को नहीं लगता कि देश या दुनिया में कहीं भी किसी भी सरकार में एक डिपार्टमेंट में इतनी बड़ी संख्या में लाखों के तादाद में नौकरियां जो है वो दी गई होंगी। मेरा मानना है ये एक तरह से वर्ल्ड रिकॉर्ड जो है बिहार सरकार ने नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में हम लोगों ने कायम किया है। और इसी चीज़ के लिए लोगों ने हम लोगों को चुना था और यही लोगों की मांग थी कि भाई शिक्षा पे बात होनी चाहिए, चिकित्सा पे बात होनी चाहिए, रोज़गार पे बात होनी चाहिए, महंगाई कम करने के बारे में बात होनी चाहिए, किसान के बारे में बात होनी चाहिए, आर्थिक न्याय लोगों को मिले इसकी बात होनी चाहिए। ये सरकार जो है लगातार निर्णय ले रही है। और आप बताइए, ये भाजपा के बड़े बड़े नेता जो हैं कहा करते थे कि भगवान भी आ जाए तो उन नियोजित शिक्षकों को सरकारी रा, राज का दर्जा जो है नहीं दे पाएंगे। यानी हम लोगों ने कैबिनेट से भी निर्णय ले लिया कुछ दिनों पहले कि जितने भी जो हैं नियोजित शिक्षक उनको हम लोग राजकीय कर्मी का दर्जा हम लोग देंगे और इस काम पे भी हम लोग अमल रहे। और इससे पहले आप देखिएगा बिहार जो मॉडल है, जो महागठबंधन सरकार का मॉडल है, पढ़ाने वाले को तो नौकरी मिल ही रहा है और खेल करके जो मेडल लाने वाले हैं उनको भी नौकरी दी जा रही है। तो रिसेंटली आईटी पॉलिसी हम लोगों ने लाया है, आप देखिएगा टूरिज़्म पॉलिसी लाया है, इससे काफ़ी रोज़गार की संभावनाएं जो है बहुत बेहतर होंगी बिहार में। और एक मॉडल पेश हुआ है देश में। कुछ लोग कहते थे कि साल में दो करोड़ रोज़गार देंगे, आज दस साल होने जा रहा है, बीस करोड़ रोज़गार कहाँ गया, आज इस पर चर्चा नहीं होती। और बिहार की भाजपा हो या कहीं अन्य जो विपक्षी दलें हैं जो हम लोगों से सवाल पूछते थे कि सरकार करने का कब दोगे नौकरी, कब दोगे नौकरी, ये सवाल को भूल गए हैं वो लोग, क्योंकि इतने बड़े तादाद में जो है नौकरियां मिल रही हैं। तो लोग इतने ठंड में तो आज आ, सब लोग जान रहे हैं, इतने बड़ी तादाद में पूरे बिहार में छियानवे हज़ार शिक्षक लोग जो थे इकट्ठा हुए और उनको मिला, ये तो अद्भुत है ना। गांधी मैदान माना जाता था पॉलिटिकल रैली के लिए, लेकिन अब माना जाएगा niyukti patra वितरण रैला के लिए, कहाँ रोजगार मिल रहा है, डिग्री जो ला रहा है, मेडल ला रहा है, सबको नौकरी मिल रहा है। ये सारा चीज़ हम लोग बिहार सरकार काम कर रहा है।
आप लोग नौकरी दे रहे हैं, लेकिन विपक्ष के लोग बोल रहे हैं कि बाहरी लोग को, बिहार के बाहर लोगों को
नहीं नहीं नहीं, देखिए लगभग पचासी परसेंट मिनिमम हम बता रहे हैं कि बिहार के लोगों को मिला है।
और पहले तो बताइए नौकरियां तो मिलती ही नहीं थी, अब तो है पूरा नौकरी मिल रहा है लाखों के तादाद में। और मात्र पंद्रह परसेंट जो दूसरे राज्य के जो लोग आए हैं, मान लीजिए कई बार होता है कि इस सब्जेक्ट के टीचर जो है नहीं आ पाए, तो उसके लिए काफ़ी चीज़ें होती हैं कि भाई सब्जेक्ट को पढ़ाने वाला बाहर से लेना पड़ता है, उसलिए वैसे शिक्षकों को भी हम लोगों ने मौका दिया। और सिर्फ बाहर से नहीं, इंटरनेशनली लोग आ रहे हैं, तो ये तो गर्वान्वित होता है ना कि भाई बिहार के लोग जो बाहर जाया करते थे, आज बाहर के लोग भी बिहार आ रहे हैं नौकरी पाने। तो ये अद्भुत नज़ारा है, ये कोई मामूली बात नहीं है।